नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान अजमानी वक्त हो चला है चार बज़े का चलिए रूख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों क्यों लोग समचनाओं के लिए बीजेपी ने अपनी पूरी ताक़ जोग दी है यूपी में मिशन अस्ती का सपना मन में लिए बीजेपी नए नए प्लैन तयार करके विपक्षी दलों को चौकाने का काम कर रही है बीजेपी पिछलों को साथने के लिए दिसंबर में एक बड़े सम्मेलन की तयारी में भी दिख रही है पिछले वर के वोट बैंक को अपने पाले में करने के लिए बीजेपी बड़ा आयोजन करेगी जिसके लिए बीजेपी कारियाले में आज एक बड़ी बैठक होई है जिसके अध्यक्ष्टा नरेंद्र कश्चप ने की है तो लोग सभा का दंगल और किसका होगा मंगल ये तो फिलाल वक्ती बताएगा लेकिन यूपी में मिशन अस्ती का लक्ष लिए भारतिय जंदा पार्टी अब सक्रिय हो चुकी है जहां पिछडों को साधने के लिए अब दिसंबर में बीजेपी एक बड़ा सम्मेलन करेगी जिसके लिए आज प्रदीश कारियाला पर नरेंद्र कश्चप की अध्यक्ष्टा में एक बड़ी बैठक हुई और दिसंबर में किस तरीके से ये पिछडों को साधने के लिए सम्मेलन होगा कारिक्रम होंगे उस पर विचार विमर्श हुआ है रुटेश इस खबर पर जदा जानकारी के लिए इस वक्त लाइव हमारे साज उर चुके हैं रुटेश देखे जहां एक तरफ समाजवादी पार्टी पीडिये की रापर निकल चुकी है तो वहीं अब पिछडों को साधने के लिए भारती अजन्दा पार्टी भी लगतार काम करती हुई नजर आ रही है अब यह जो दिसंबर में भारती अजन्दा पार्टी का यह कारिक्रम तैख्या गया इस कारिक्रम में क्या कुछ अलग और खास देखने को मिलेगा और आज इस जो बैठक कोई है भारतिया जंदा पार्टी प्रदेश का रहा है पर इस बैठक में कौन-कौन मौजूद रहा रिटेश तेके सबसे बड़ी बात तो यह है उसाथ की तरीके से आदामी लोग सबाद चुनाओ जो हजार शोदूस में पार्टिया है वो लगातार पिछरी जात्यों पर ही फोकस कर रहे हैं जानि अगर बात की जाए तो अब बात की जाए तो अब इसके लोग सबाद पार्टी चाहती है ति अपने कभजे में करते हैं लेकिन कहीं न कहीं तो फ्रीष यादो और आई एंडियाई का कशबंदन है, ये कहीं न कहीं रोड़ा बंदन है। इसको लेकर के आज इक बैठक की गई है पार्टी कार्याने में, वहाँ पार नरेज कश्चप में बैठक के अदिक्षता की है। और ये दिसंबर के दिसंबर माहने ये बात कहीं जा रही है, कि आणि दिपामदिक के बात, जिस लोग सबात केत्र में, जैसी जाद की जितना गुनाबा जाता होगा, उछ जगहों पर वहाँ के जो नेता होंगे, वो वहाँ पर आयोजन करेंगे। यानि आयोगन सामाजिक संबेलन के वूप में उनको पताएंगे तो ऐसे लिए पूरा मामला अब अब बेंग नचर गया है इस पर समी पार्टी के रिजाव की नचर गड़ी है बिल्कुल रितेश आप में सही का कि देखे पिछड़े निर्नाग भूमिका दो निभाते हैं इस बात का लगतार जिक्र हम भी करते हो या हैं ऐसे में जहां कॉंग्रेस पिछड़ों को सांदे की कोशिश कर रही है समाजवादी पार्टी भाष्टपावी पिछड़ों को सां सब्सक्राइब करते हैं जब तक वो उनके साथ नहीं होंगे तो वो सरकार नहीं पनापके तो ऐसे में आप तबी इतने भी पार्टी के कंडिडेट है या जो नहीता हैं वो लगाता नहीं सी काम पे लग जाए अभी अगर आप मत्रदेश की बात करें तो आज एक बड़ा क अगर हम उसकी बात करें तो जो लोगसभा छेत्र होगा रहां लोगसभा छेत्र में जिस जादी का ज्यादा कुपा होगा यानि जहां पर किस्टे वर्ट जो जाना होंगे वहां पर यह आयोधा संबेनल किया जाएगा और वहां पर जैसे निजी है इसके बारे में बताए जी अजतर्न के वहां परेश के साधनी जादी कि मांग उट रही है क्या यह जो भारतिया जंदा पार्टी तमाम पिछ़़ों को साधने के कवाईत करी है क्या जादी जन न्गर्णा की कार्ट कि यहार में हुआ उत्तर प्रदेश में भी होना चाहिए भारत में भी होना चाहिए तो ऐसे में अब उस जातिय गड़ना की कांच ढूमने के लिए आपके जन्ता पार्ची ने एक अपना एक एक एपिसोड पनाया और एपिसोड के तहाद किये पिसंपर तक हर उस मताता इस पहुंचने की कोशिश करेंगे और हर उस पताता को भारत में चल लई पिछली आएवरत की जात्रों के लिए जो योज़ना है इसको उस तक ऐसे पहुंचा है जाद को अहीं तक पहुंच पाई है या कुछ और भी नहीं हो रहा है लागों की जाज़ती हैं जिससे वो उस्त क्रियतर से नजर आ रही है उसमें पिछडों को साधने की कवायत भी हर एक पार्टी कर रही है इसी तरश पर भारतिया जन्ता पार्टी में दिसंबर में दलितों को साधने के लिए एक बड़ा सम्मेलन करती हुई नजर आएगी जिसकी तैयारिया भी शुर हो गई है और न सपा के महासचीव और पूरसांसतर रवी प्रकाश वर्मा सुमवार को आखिरकार कॉंग्रस में शामिल हो गए हैं उन्हें कॉंग्रस के प्रदेश अध्यक शजराय ने पार्टी की सद्दस्तक रहट कर आई हैं उनके साथ ही उनकी बेटी डॉक्टर पूर्वी वर्मा भी कॉंग्रस का दामन थाम चुकी हैं रवी वर्मा ने कहा कि अब सपा समाजवात के सिधान से भटक गई है वहाँ पूंजी वादी विवस्ता हावी हो गई है उन्होंने ये भी कहा कि नेताजीव मुलायम सिंग्यादफ के निधन के बाद सपा में महनती और जनता की आवाज इठाने वालों के लिए कोई जगा नहीं है इसलिए अब मैं सफा से स्तीफा दे चुका हूँ और कॉंग्रस में शामल हो चुका हूँ तो सपा में अब ये देखिए तमाम अटकलों के बीच अब ये बड़ी और एहम तस्वीरे हैं जहां रवी प्रकाश ने अब कॉंग्र कॉंग्रस में शामल हो गई है गॉरव इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जो चुके है देखिए गॉरव रवी प्रकाश अब कॉंग्रस के साथ आ चुके हैं और अब ये भी कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी में लगतार जो कॉंग्रस सेंद लगा कॉंग्रस कोस्त में बड़ी सफलता हासिल हो रही है ये कितना बड़ा जटका है समाजवादी पार्टी के लिए गॉरव जब सब्सक्राइब लगता है ये ये जबाड़ी पार्टी में अबड़ी है थी दूख जो कर देने बादी के लिए गले चाहिए लिए को बड़ा जो कि लिए भाद सेंद रहाई है ठाल जो कि कि यह आपर भी जह करहा है यहां पर जिट्सरे जे लगजरा इपर्मा इपादी लेजाओ को अगर गणा इस पर अगरे जो नहीं अगर तो निद्या फिर आप प्रवागर को नूचावार इस अगर यह नहीं आप को जावन पर न दावन इस पर एंधर चल लेकिए तो इंदे लगातार पिछडों को साथने के लिए हर एक पार्टी अप्रेबनी रनीती पर काम कर रही है जहां भारतिय चंदा पाटी की भी आज बड़ी और एहम बैठा कोई है अटकले है कि दिसमर में बीजेपी कोई एक बड़ा समेलन करेगी पिछडों को साथने के लिए और अखिलिये शादफ विलगातार पीडिये का जिकर करते हैं जिन्होंने हाल ही में अग्रों का भी नाम दिया है ऐसे में ये पीडिये को कितना बड़ा जटका लगा है जिकर कर दिये कर बात करें तो पास ते ड़सलार के लबद भी जटने की आप पूरी पूरी कंबावना है अग्रों कि अग्रों के लगाता है कि अगर हम राजनादी कि दिहास पर एक नज़र डाले तो उनका परिवार भी लंबे समय समाजवादी पार्टी में रहा है साफ शदू में कहें तो दशकों से यह रवी प्रकाश है यह समाजवादी पार्टी का हिस्सा रहे हैं बहुत बड़ी कोई वज़ा होगी तभी इन् अगरूनी पार्टी पात कि रुरूर रोने कि यह उन्याद बना आपर अपनारांसी कुछे स्कूरा करना है झाए ज़र लगाई जालें जालेजिक कि रमांयों कि आज अगयों कि अपर होगी प्रकार पेकर कोंवर करें जिखता है तो कोंवरी कि कि यह उन्हें टाहिए कि आते हैं कि आते हुपासी है अफ्ट जो नहीं देशे सु हो जयादा है पर अधिक का अरोपिनों लगाया है अब अल्रोपिये अज्टिक मन्छा है वो तो रभी तुगार्ण दाखोंगे लिए कर नहीं पूंगे सेच्छार यह पर एक प्रूंट मिल लग्टिम पर शीरी की बात करें तो लबाबा आरर जनसी पर रूपी आप गोरावा की बात करें ठीक है धर्यवाद गोराव इस खबर पर हमारे साथ जड़ने के लिए अब मेरेट से कबर है जहां नाबालिक किशोरी इंसाफ के लिए दर दर भटक रही है किशोरी के साथ कुछ लोगों ने दुशकर्मे की वारदात को अंजाम दिया था और मामले की शिकायत पेड़िता ने थाने में भी दर्च कराई थी लेकिन पुलिस ने एफार लगा कर मामले को रफ़ा दफ़ा तक कर दिया आरोपियों के होसले इतने बुलंद है कि वो पेड़िता के घर में घुसकर उसे जान से माणने की धमकी तक दिया है पेड़िता के ठक हारकर आजाद समाज पार्टी के रास्ट्रे अध्यक्ष अंद्रशेकर आजाद से नियाय की गुहार लगाई थी तो इसके बाद पार्टी के जलाद्यक्ष ने सस्पे से निस्पक जाज की मांग की है तो फो गया था जिसमें मकदमा पंजिगरत किया अधाना सरूरपुर में और उसमें पुल्स घोर लापरवाई के wann के पैसे ले करके और उसमें राफिद्धार शलकर कर दिया उसके बाद उनी दवंगों में लगबस बेस तीन दिन पहले उन के घर में घुज करके पीडितों के और मार पिटाई की जान से मारने का उनको प्रियास किया है और यह धंकी भी है कि आप जो है इस तरह की कारवाई अगर करोगे तो आपको जान से मार करेंगी एक बड़ा सवाल सरकार के खलाप उठता है इस तरफ भारते जंता पार्टी की स सब्सक्राइब कर रही है और उनको अपना वोटर मानती है और दूसरी तरफ दलीतों के साथ जो हत्याचार हो रहा है मैं अभी यह करतान ओपिस में भी थड़े हैं आपने लोगों की भाइट लिए यह थाना मेडिकल छेतर के लोग है इनके साथ कल पर सो घटना हुई है प कोशियों के खिलाब कारवाई होगी को अंजाम दिया जाता है शुकायत दर्ज कराए जाती है लेकिन कोई भी कारवाई नहीं की जाती है सीधे तोर पर एफ़ार लगा कर मामले को रफदफा किया जाता है आखिर पुलिस की हीला हवाली इतनी क्यों इस मामले में देखने को मिल रही है राजन कर दिया जाता है जिसमें पताया गया था कि जिन लोगों पर एफ़ार लगाया गया है वो सबी लोग यहां नहीं मेरेट में बलकी पंचाब के लोकेशन मिलिये और इसमें पुलिस के तरफ से इस मामले में आफार लगा दी गई है वहीं जब कल राजमिस्ट्री इंचोनी के रहने वाले थे जिनके हत्या कर दी गई ती इस मामले में शोब तबा में चंद्रिशेकर आजास समाज पार्टी के जो राष्टी अध्यक्षे वह यहां पोचेते तो वहीं पिलित परिवार ने उसे इस मामले से अफगत कराया और पुरे मामले की शिकायद करते हुए उनसे बदत की बात कहीती तब चंद्रिशेकर आजास समाज पार्टी के पवन गुचर उनसे काप्तान से मिलकर इस मामले में इस्मड़ चार्ट करने की बात गई है और लेकिन ऐसे में यह देखना है कि जो पहले मामले में दुश्क्रफ के मामले में आयफार लगाती गई है क्या उतने भी पुने जाज हो पाएगी या फिर जो आरोपी है क्या उनकी वाकी ही लोकेशन महाची निए या फिर फुलिस पे इस मामले में मोटी रकम वसूल कर पूरा धिल चाहिए तो कि ऐसा फिलि कि मुख्या सीएम क्यों कि आदतना तमाम जरूरी दिशा निर्देश देते हैं वो तो साफ तौर पर ये कहते है कि जो अगर कोई छिडखानी एक चौराहे पर करता है तो दूसरे चौराहे पर सीजी टीवी उसका काल बनके खड़ा होगा यानि कि वो साफ तौर पर कहते है कि जो भी महिलाओं के साथ किसी भी तरीके से अबदता करता है दुशकर्म की वारदात को अंजाम देता है तो उसे बक्षा नहीं जाएगा अब इस मामले में जो पुलिस अधिकारियों की बड़ी ही लहावाली लापरवाही देखने को मिल रही है इन अधिकारियों से क्या कोई जवाब मांगा गया क्या कोई भी पीडित दरदर की टोकरे नाखाया और उन्हें इंसाफ हर हाल में मिलना चीए तो कि योगी जी के लगनों से तो आदेश बिल्कु सकते हैं लेकिन वो आते आते रास्ते में या यू कहें कि वो पैसेंजर किसी गाली से आ रहे है जो आदेश बिल्कु रूप जाते आए ट्रांसफर का या कोई बड़ा एक्शन ले लेते हैं तब इन अधिकारियों पर जब गाज के टिये ने तब समझ में आता है लेकि जो बच्ची है जिसके साथ पूरी वार्दात को अंजाम दिया गया है वो भी नावालिक है कि इस मामले पर डियम और एस पी को जानका है कि इतनी बड़ी हीला हवाली उनके जिले में हो रही है वो भी अधिकारियों के द्वारा जिनके ओपर बेटियों कि सुरक्षा की जिम्मधारी है तेके दो दिन पहले तैसिन दिवस सर्दरे में मनाई जा रहे थी जहां परशाशन के टीम और पुलिस के कप्तान यानि के है तस्वी भी महा मोचुत्ते तो ये फिलिद परिवार अपरी शिकायत लेकर महां पोचा कि हमारा छे महीने का मामला है और इसमें सियो साहब ने चार्ज करते हुए पुरे मामले में अबाद लगा के पुरे मामले से अबदत कराते हैं जोर्न शित परदान लेकर निकले त पुरे महां पर पहुचकर इनसे जोर्न शित परदार चील लिया तो इन्हें आत्मतार से रोका गया है वहीं इस मामले से भी ये साबित होता है कि तीन दिन पहले यानि की सैसल दिवस पे ऐसा काम करने की प्रदित परिवार ने सोची ती आत्मत्या करने की कोशित की उतके बावजूद भी अधिकारियों के कानों पर चू नहीं रही लेकि फिर अभी कुछ दिन पहले ही प्रिवार के घर में बुदकर दवंग उन्हें जांचर मारने की दंकी देते हैं मार फीड भी करते हैं और साथ के साथ बुकत्मा वापिस लेने की बिल्कु सरसर दंकी देते ठीक है बिल्कुल धन्यवाद राजन इस खबर पर हमारे साथ जूरते होए तमाम जानकारी और अपडेट हमारे दर्श को तक पहुचाने के लिए ये जिस हवा में हम सास ले रहे हैं ये भी अब बहत जहरीली हो चुकी है और हर तरफ आहाकार मचा हुआ है और प्रदूशन की मार भी हर तरफ देखने को मिल रहे है और उमीदे हैं कि आपसे कुछ दिनों में लोगों को इसी जहरीली हवा में सास भी लेना पड़ सकता है साफ तोर पर एक उधरन भी है कि देखिये आबो हवा खराब हो चुकी है और सास लेना मुहाल हो चुका है क्योंकि आपसे कुछ दिनों तक भी आबो हवा के सुधरने के कोई भी संकेत मिलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं हर एक घंटे के साथ ही जो प्रदूशन का लेवल ह वो बढ़ता जा रहा है धुंद और कोरा भी ऐसा कि जिसमें सूरच के दर्शन तक लोगों को नहीं हो पा रहे हैं सड़क पर चलने के लिए लोगों को रोशनी का सहारा लेना पड़ता है और हर घंटे के साथ सास लेना भी दूबर हो रहा है जिसका असर बड़े बुड़ कोर्ट ने भी इस मामने पर केंद्र को कड़ी फटकार लगाई कोर्ट ने दिल्ली पंजाब यूपी हरियाना और राजस्थान को एक हफ्ते में हलफ नामा दाखिल करने का अंदर्देश दिया है वही उत्तर प्रदेश प्रदूशन कंट्रोल बोर्ड की AQMC यानि कि AIR Quality Monitoring कमिटी की भी बैठक हुई AQMC की बैठक में प्रदेश के 20 विभागों के अफसरों ने हिस्सा लिया इस बैठक में निर्देश जारी किये गए कि प्रदूशन कंट्रोल करने के लिए मैकेनाइस्ट रोड स्वीबिंग मशीन का भी उप्योग बढ़ाये जाए साथी पराली दिल्ली की आबो हवा खराब होती हुई नजर आ रही है और दिल्ली की आबो हवा खराब होने का असर भी आप साफ तोर पर कई और प्रदेशों में भी देखने को मिल रहा है वही दिल्ली से सटे गाज़ाबाद के अगर हम बात करें तो गाज़ाबाद में प्रदूशन की मार ऐसी पड़ी के 440 बच्चे अस्पताल में भरती तक हो चुके हैं और प्रदूशन की मार का सबसे जादा असर अगर किसी पर पड़ रहा है तो वो है बच्चे और बज़र्ग और लगातार जो आबो हवा है वो और जहरीली होती जा रही है क्योंकि आबो हवा सुधर्णे के फिलाल कोई भी संकेत अभी मिलते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं तो सर्दियों का मौसम आते ही का इशारों की आबो हवा भी काफी जहरीली हो जाती है ऐसे में अक्सर AQI और PM स्थर के बारे में हमको सुनने को मिलता है हवा की जो क्वालिटी हाउसे नापने के लिए Air Quality Index यानि की AQI का इस्तेमाल किया जाता है हवा की शुदता को मापने के लिए कि हवा कितनी प्यौर और इंप्यौर है इसके लिए Air Quality यूस किया जाता है ये महजे की काई है जिसके आधार पर पता चलता है कि उस इस्तान की हवा कितनी साफ है और AQI जिसका हम लगतार जिक्र कर रहे हैं ये भी 6 कैटिगरी में बाटा गया है यानि कि 6 कैटिगरी में AQI को कैटेगराइस किया गया है अगर AQI 0 से 50 के बीच होता है तो यानि कि जो वायो की गुर्वस्ता है यानि कि जो एयर कॉलिटी है वो काफी अच्छी है अगर 51 से 100 के बीच है तो मतलब कि जो एयर की कॉलिटी है वो संतोज जनक है 101 से 200 के बीच अगर एयर कॉलिटी होती है तो वो मध्यम की श्रेडी में आती है और 201 से 300 के बीच अगर किसी भी शहर किसी भी शेत्र का air quality पहुंचाती है तो वो खराब की श्रेडी में आती है और अगर 301 से 400 के बीच AQI दर्श किया जाता है तो वो बहत खराब श्रेडी होती है और 401 से 500 के बीच की श्रेडी को गंभीर श्रेडी कहते है तो AQI को 6 कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है और इसकी रीडिंग के आधार पर ही लोगों को स्वासंबंदी जरूरी दिशान निर्देश समय समय पर जारी किये जाते हैं तो वायो के गुडवत्ता को मापने के भी कई पैमाने होते हैं और अगर हम AQI के बात करें तो AQI को 6 कैटेगरी में बाटता गया है जिसमें 0 से 50 के बीच का अगर AQI है तो मतलब अच्छा 51 से 100 के बीच का अगर कहीं का AQI है तो यानि कि वायो की जो गुडवत्ता है वो संतोज जनक है 101 से 200 के बीच मध्यम, 201 से 300 के बीच अगर AQI है तो खराब है और 301 से 400 के बीच अगर AQI है तो वो बहत खराब श्रेड़ी में पहुँचाता है यानि कि बेहदी गंभीर शेडी में दिल्ली का AQI है लिकिन कि AQI लगतार अब हर एक प्रदेश को परिशान कर रहा है लखनओ के AQI की बात करें तो लखनओ का AQI भी खराब और बेहद खराब शेडी में लगतार पहुंचता जा रहा है ऐसे में ज़रूरी दिशानिर देश प्रदेश की सरकार की तरफ से दिये जा रहे है लोगों से अपील की जा रही है कि वो पराली ना जलाए सबसे जादा पश्री में यूपे के किसानों से सरकार अब अपील कर रही है कि वो पराली ना जलाए लेकिन जब मसला गंभीर हुआ तो सुप्रीम कोट को भी इस मामले में हसक शेप करना पड़ा सुप्रीम कोट ने इस मामले पर किन सरकार को फटकार लगाते हुए पांच राज्यों से साफ तोर पर एक रिपोर्ट मांगी है और पांच राज्यों में कहा गया है कि वो प्रदूशन को कंट्रोल करने के लिए क्या सक्त कदम उठा रहे हैं इसके बारे में एक संशेप ब्यॉरा दे इस पुलिटर में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेंगे प्राइम टिवी